हेलो मेरे प्यारे स्टूडेंट्स, I hope कि आप लोग सब बढ़िया होंगे। आज के वीडियो में मैं बात करने वाला हूं कि how to solve sample paper या फिर Test Paper जिससे कि आपको मैक्सिमम बेनिफिट मिल पाए। अब तक आपने ना जाने कितनी बार मेरे मुंह से ये बात सुना होगा कि Test Paper सॉल्व करो, Test Paper सॉल्व करो। आपने मुझे मैसेज किया होगा, वहां पे मैंने आपको बोला होगा कि ज़्यादा से ज़्यादा Test Paper आप सॉल्व करो, उससे बहुत बेनिफिट होगा आपको, राइट। बट Test Paper को एक्चुअल में सॉल्व कैसे करें भैया, ये बताइए मुझे, ताकि उसका मैक्सिमम बेनिफिट मैं उठा पाऊं। ओके, तो जो भी चीज मैं आज के वीडियो में आपके साथ शेयर करने वाला हूं, इसको अगर आपने अच्छे से फॉलो किया तो Test Paper सॉल्व करने के बाद जो एग्जाम में आप जब लिखने बैठोगे ना, तो उस वक्त आपके अंदर एक अलग फीलिंग आएगा और लगेगा कि अच्छा हुआ ये वीडियो मैंने देखा था और जो भैया ने स्टेप्स मेरे साथ शेयर किया था मैंने उसको फॉलो किया था Test Paper को सॉल्व करते वक्त। तो स्टार्ट करें आज का वीडियो। बिल्कुल भैया स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ना बात करते हैं कि एक्चुअल में Test Paper सॉल्व करें तो क्यों करें, why to solve test papers, right. तो देखो, इसको एक एग्जांपल से समझते हैं ताकि शायद आपको और अच्छे से समझ में आए। मान लेते हैं कि हमें कहीं घूमने जाना है, आपको कहीं घूमने जाना है पूरे फैमिली के साथ, ठीक है। इमेजिन करते हैं, चलो डीघा घूमने जाना है, ठीक है भैया डीघा घूमने जाना है। तो जब हमें डीघा घूमने के लिए जाना है तो हमें या फिर बस पकड़ना होगा या फिर ट्रेन पकड़ना होगा, राइट। हम लोग पूरा तैयार हो चुके हैं, पूरा अपना लगेज वगेज सब कुछ रेडी कर चुके हैं और डीघा के लिए हम लोग निकल चुके हैं, यानी आप डीघा के लिए निकल चुके हैं, राइट। अब जब हम लोग डीघा के लिए निकले हैं तो जब बाहर हम लोग निकले तो क्या पता चला कि हमें तो एक्चुअल में पता ही नहीं है कि बस कहाँ पे मिलेगा, राइट। और हमें एग्जैक्ट प्लेस तो पता है कि हाँ बस यहाँ पे है, लेकिन वहां तक जाते कैसे हैं वो रास्ता मुझे पता नहीं है। रास्ते में कहाँ कहाँ पे ट्रैफिक आएगा ये भी मैं नहीं जानता हूँ, कहाँ पे गड्ढा है, कहाँ पे ज़्यादा भीड़ है, ये सब मुझे बिल्कुल भी आइडिया नहीं। बस मुझे पता है कि हाँ मुझे एक एग्जाम्पल के तौर पे कि मुझे हावड़ा जाना है, वहां से ट्रेन पकड़ना है, लेकिन मुझे पता नहीं है कि अपने घर से हावड़ा जाते कैसे हैं और रास्ते में कहाँ कहाँ पे ट्रैफिक्स वगैरह है, ठीक है। आप निकले, निकलने के बाद आप अपने कार पे या फिर बाइक पे जो भी है आप बैठे, बैठने के बाद वहां से आप चल दिए। रास्ते में अचानक से ट्रैफिक आ गया, फंस गए आप वहां पे। रास्ते में बहुत जगह ऐसा भी आया जहां पे आपको समझ नहीं आ रहा है कि लेफ्ट लें राइट लें, कुछ भी अंदाजा ही नहीं लग रहा है। आप राइट ले ले रहे हो तो फंस जा रहे हो, तब फिर पता चला लेफ्ट लेना था मुझे, ठीक है, तो वापिस आके लेफ्ट ले रहे हो आप। ये सारा चीज फेस करने के बाद जब आप पहुंचते हो किसी तरीके से हावड़ा, तो आपको क्या पता चलता है कि ट्रेन निकल चुका है, आपका डीघा जाने का प्लान कैंसिल हो गया। अब इमेजिन करो सेम प्लान सेम ट्रिप आपका डीघा जाने वाला, यहाँ पे क्या हो रहा है कि आप डीघा जाओगे लेकिन घर से निकलने से पहले आप गूगल मैप ऑन करते हो। मैप में आप देखते हो अच्छा तो मुझे यहाँ जाना है, ठीक है, रास्ता ऐसा है, ठीक है, यहाँ पे ट्रैफिक है, अच्छा मुझे पाँच मिनट पहले वहाँ पे पहुंच जाना होगा ताकि ट्रैफिक में मैं फंसूँ नहीं, राइट। आप सब कुछ अच्छे से एनालाइज कर लेते हो, उसके बाद आप घर में निकलते हो घर से और ट्रिप के लिए निकलते हो। पहले तो हावड़ा जाना है आपको, राइट, और आराम से आप हावड़ा पहुंच जाते हो। रास्ते में ट्रैफिक मिलता है, लेकिन आपको पहले ही पता है कि वहां पे ट्रैफिक पे मिलेगा, तो आपने पहले ही पांच मिनट पहले लेकर वहां पे पहुंचे, यानी पांच मिनट आपके पास एक्स्ट्रा है। आप हावड़ा पहुंचते हो, ट्रेन खड़ा है, ट्रेन पे बैठते हो और बिंदास होके डीघा पहुंच जाते हो। कितना अच्छा लगा ना सेकंड वाला केस।
सेम चीज टेस्ट पेपर है, यानी सेकंड वाला केस जब गूगल मैप यूज कर रहे थे तो उस वक्त क्या हो रहा था कि हम टेस्ट पेपर अच्छे से सॉल्व कर चुके हैं। पहला वाला केस जहां पे गूगल मैप हमने नहीं यूज किया था और रास्ते में फंस रहे थे, वो केस क्या है? वो केस है कि या तो हमने टेस्ट पेपर सॉल्व नहीं किया था या तो टेस्ट पेपर हमने सॉल्व किया था लेकिन सही से नहीं सॉल्व किया था। तो अगर आप टेस्ट पेपर को अच्छे से सॉल्व कर लेते हो देन आपको एग्जैक्टली पता होगा कि पेपर में वैसा कौन सा जगह है जहां पे मैं अटक सकता हूं, तो वहां पे आपको पांच मिनट पहले पहुंच जाना है और बाकी क्वेश्चंस को धड़ाधड़ सॉल्व कर लेना है, क्योंकि आपको पता है कि वहां पे पहुंचूंगा तो मैं अटक सकता हूं। साथ ही आपको यह भी पता होगा कि पेपर का ऐसा कौन सा पार्ट है जहां पे मैं एकदम धड़ाधड़ धड़ाधड़ निकल जाऊंगा, वहां पे कोई ट्रैफिक मेरे के सामने नहीं रहेगा। ओके, तो ये इंपॉर्टेंस है टेस्ट पेपर या फिर sample papers को सॉल्व करने का। और आपको एक बेसिक आइडिया लग जाता है कि किस लेवल का क्वेश्चन रहता है, क्वेश्चन का पैटर्न क्या रहता है, ये सारा कुछ आपको पता चल जाता है। और जस्ट टेस्ट पेपर एक गूगल मैप की तरह काम करता है आपके लिए। समझ गए कैसा आपको क्यों टेस्ट पेपर सॉल्व करना है। आगे बढ़ने से पहले आप लोगों को एक बात बताता हूं कि आप में से जितने भी स्टूडेंट हैं जो अच्छे से पढ़ाई नहीं कर पा रहे हैं, बहुत सारा इशू हो सकता है, या तो आपके एरिया में अच्छे टीचर नहीं है, आपके लोकेलिटी में टीचर है लेकिन आपको उनसे समझ में नहीं आ रहा, या फिर आपका सिलेबस जल्दी कंप्लीट नहीं हो पा रहा है, राइट, बहुत सारा प्रॉब्लम हो सकता है। अगर ऐसा कुछ आप फेस कर रहे हो देन अपना टाइम मत वेस्ट करो, बहुत ही कम टाइम है आपके पास। ConceptEra में मैंने पर्सनली कोर्सेज डिजाइन किया है। अगर आपके पास इशू है, आपको समझ नहीं आ रहा है और आपका सिलेबस कंप्लीट नहीं हुआ है, देन ये टाइम वेस्ट करने का नहीं है। जाएं अपने जिस भी सब्जेक्ट में आप कमजोर हो उस सब्जेक्ट का कोर्स को आप ज्वाइन करें। और जितने भी बच्चे वहां पे कोर्सेज को ज्वाइन किए हैं सारे बच्चों का पॉजिटिव फीडबैक है और पूरा का पूरा भरोसा है मुझे कि आपका भी पॉजिटिव फीडबैक होगा और आपको भी सारा कुछ समझ में आएगा अच्छे से और आपका भी सिलेबस बहुत ही जल्दी कंप्लीट हो पाएगा उससे। डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा, आप उस लिंक को क्लिक करके ऐप डाउनलोड कर ले ConceptEra. लौटते हैं वापस से अपने वीडियो के टॉपिक पे। अब बात करते हैं कि क्या मेथड है टेस्ट पेपर को सॉल्व करने का। दो मेथड मैं आपके साथ शेयर करूंगा और दोनों मेथड को आपको फॉलो करना है। ऐसा नहीं कि आप मेथड वन को फॉलो करो मेथड टू को नहीं, दोनों मेथड को फॉलो करना है, लेकिन अलग अलग टाइम के लिए दोनों मेथड मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं, ठीक है। मेथड वन पे बात करते हैं। बिल्कुल मेथड वन क्या है? मेथड वन ये है कि जैसे ही आप एक चैप्टर को कंप्लीट करते हो, okay, let's say quadratic equation मैंने कंप्लीट कर लिया है, बहुत अच्छी बात है। जैसे ही क्वाड्रेटिक इक्वेशन आपने कंप्लीट किया वैसे ही आपको क्या करना है, टेस्ट पेपर को उठाना है। आपके पास जो भी टेस्ट पेपर हो प्रेफर कर, करो कि एबीटीए आपके पास हो, ठीक है। आप लोग बहुत बार पूछते हो कि भैया कौन सा टेस्ट पेपर बाई करें, तो एबीटीए सबसे पहला प्रायोरिटी होना चाहिए। किसी को बाई करो या ना करो, किसी को सॉल्व करो या ना करो, एबीटीए जरूर सॉल्व करो। भैया एबीटीए तो बहुत लास्ट में आता है, नवंबर के एंड में आता है, तो एबीटीए अभी नहीं है तो क्या करें, जो भी एबीटीए आपके पास प्रीवियस ईयर का है उसको ले लो, उससे प्रीवियस ईयर का है उसके ले लो, उससे भी प्रीवियस ईयर का है तो उससे ले लो। किसी भी सीनियर से बात करके आप प्रीवियस ईयर एबीटीए का अरेंजमेंट कर ले बस, ओके। अब एबीटीए उठाना है, उठाने के बाद क्वाड्रेटिक इक्वेशन मैंने पहला चैप्टर कंप्लीट किया है, उस चैप्टर को लेना है और क्या करना है आपको, पेपर को पढ़ना है। किस चीज को, Test paper को। अब एबीटीए जब आप उठाओगे तो आप देखोगे पांच या दस Test paper आपको मिलेगा मैथ के ऊपर। आपको क्या करना है, हर एक Test paper को पढ़ना है, साथ में एक कॉपी रखना है आपको, ठीक है। कॉपी लेना है, पेन लेना है। जितना भी क्वेश्चन आपको पेपर वन से स्टार्ट करना है, जितना भी क्वेश्चन उस पेपर में क्वाड्रेटिक इक्वेशन से है, सबको लिखते जाना है। थोड़ा लेंदी वर्क है, लेकिन देखो अगर आपको मैथ में 99, 100 मार्क्स स्कोर करना है, ये रास्ता है जो आपको फॉलो करना है, बस इतना ध्यान रखो आप, ठीक है। तो आपको क्या करना है, Test paper उठाना है। उठाने के बाद क्वाड्रेटिक इक्वेशन चैप्टर है, बिल्कुल आपको उस चैप्टर से जितना क्वेश्चन उस Test paper में मिले उसको उठा कर लिख देना है और कुछ नहीं करना है। वो Test paper पहला खत्म, दूसरा Test paper उठाना है, यानी कि दूसरा पेपर उसको उठाना है, उसमें से जो भी क्वेश्चन मिले क्वाड्रेटिक इक्वेशन का लिख देना है। आप देखो कहते हैं तीन चार पेपर को करने के बाद पांचवा पेपर में आपको फिफ्टी परसेंट क्वेश्चन सेम दिखने लगेगा, ठीक है। तो जो क्वेश्चन सेम नहीं है सिर्फ उसको लिख लेना है। छठे में पहुंचोगे सेवेंटी फाइव परसेंट क्वेश्चन मिल रहा है, तो आपको बेसिकली पूरा क्वेश्चन को छांट देना है कि हाँ ये सारा क्वेश्चन है जो Test paper में पूछा गया है, किस चीज से, क्वाड्रेटिक इक्वेशन से। खत्म हो गया, पेपर को आप बंद कर दो और अब जो कॉपी में आप पूरा लिख रहे थे क्वेश्चंस को, उस क्वेश्चंस को एक एक करके सॉल्व करो। जब वो सारा क्वेश्चन सॉल्व हो जाए तब आप नेक्स्ट चैप्टर पे मूव करो। ये था मेथड वन Test paper को सॉल्व करने का, ठीक है। ट्रस्ट मी, ये मेथड फॉलो कर लो ना, मजा आ जाएगा, लगेगा कि हाँ मतलब इस चैप्टर से कुछ भी उठा दे कोई, मैं तो आंसर दे दूंगा, बिल्कुल ऐसा फील होगा आपको। दूसरा मेथड क्या है, दूसरा मेथड दूसरा मेथड है कि आप पूरा चैप्टर को नहीं बल्कि पूरा सब्जेक्ट को आप कंप्लीट कर चुके हो, ठीक है। इस केस में क्या करना है, आपने पूरा सब्जेक्ट कंप्लीट कर लिया है तो यहां पे आपको इस Test paper को ट्रीट करना है मॉक टेस्ट की तरह, यानी कि मान लेना है कि हम लोग एग्जैक्टली एग्जाम हॉल में बैठकर पेपर को लिख रहे हैं, ठीक है। तो क्या करेंगे भैया, आपको एग्जैक्टली तीन मिनट पंद्रह सेकंड का टाइमर लगाना है। लगाने के बाद में पंद्रह मिनट जो भी पेपर है उसको पहले नहीं देखना है, बस डिसाइड कर लेना है कि पेपर नंबर टू को मैं सॉल्व करूंगा, ठीक है। और पहले उस पेपर को नहीं देख लेना है कि उस पेपर में अच्छा चाहिए ये क्वेश्चन है तो, तो फिर आसान हो गया सॉल्व करना, नहीं, मुझे पता ही नहीं है उस पेपर में क्वेश्चंस क्या है। अब आराम से मुझे बैठना है, तीन घंटे पंद्रह मिनट का टाइमर लगाना है, पंद्रह मिनट जो स्टार्टिंग का है उसमें मुझे पेपर को पढ़ना है। पढ़ने के बाद मुझे जो मैंने आपको बताया था कि कैसे आपको एग्जाम में पेपर लिखना है, उस वीडियो को आप देख लेना, यहाँ पे मैं डाल दूंगा, आपको एग्जैक्ट आइडिया लग जाएगा कि कैसे आपको एग्जाम में लिखना चाहिए जिससे कि आप पूरे तीन घंटे से पहले ही पूरे पेपर को सॉल्व कर पाओ अच्छे से, ठीक है। तो आपको क्या करना है, पंद्रह मिनट पढ़ना है पेपर को अच्छे से, और जो जो स्टेप्स मैंने बताया था उस वीडियो में कि उस पंद्रह मिनट में क्या-क्या करना चाहिए आपको ताकि मैक्सिमम आप पंद्रह मिनट का बेनिफिट ले पाओ, वो सारा चीज आपको घर में बैठे बैठे करना है, ठीक है। क्यों? क्योंकि आपको इमेजिन कर लिया है आपने कि एक्चुअल मैं फाइनल एग्जाम दे रहा हूं। अब अब आपके पास तीन मिनट, पंद्रह मिनट खत्म हो गया, तीन घंटा आपके पास बचा है, आपको उस तीन घंटे में एग्जैक्ट वही पेपर सॉल्व करना है, कहीं उठना नहीं है, कहीं जाना नहीं है, कोई डिस्ट्रैक्शन नहीं। क्यों? क्योंकि भाई फाइनल एग्जाम दे रहे हैं, ऐसा नहीं कि भाई घर में पेपर सॉल्व कर रहे हैं, क्या जरूरत है, मतलब हाँ मम्मी आ रहा हूँ, हाँ मम्मी जा रहा हूँ, पानी पीने के लिए उठ गए, आराम से पानी पी रहे हैं, पंद्रह मिनट पानी पी लिया, फिर फोन उठाकर फोन थोड़ा देर चला लिया, और पेपर भी सॉल्व हो रहा है धीरे धीरे। ऐसा नहीं, पेपर सॉल्व कर रहे हैं तो एग्जैक्टली पेपर पे फोकस करके सॉल्व करेंगे कि हाँ ये मेरा फाइनल एग्जाम है, इस तरीके से। तो ये दो तरीका है Test paper को अच्छे से सॉल्व करने का, ठीक है।
अब क्या हो रहा है कि जब आप Test Paper को अच्छे से सॉल्व करोगे इस पूरे पैटर्न में तो आपको वो सारा चीज़ पता चल जाएगा जो मैंने इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एग्जांपल दिया था आपको कि आपको ट्रैफिक का पता चल जाएगा, आपको कहाँ पे फास्ट भागना है वो पता चलेगा, कहाँ पे स्लो भागना है वो पता चल जाएगा। तो Test Paper को सॉल्व करने का एक्चुअल में मत, मतलब मकसद ही यही होता है कि हमें पता चल जाए कि एग्जाम का क्या लेवल है, एग्जाम का क्या पैटर्न है, किसकी जगह पे हम कमज़ोर हैं, किसकी जगह पे हम बहुत ही तेज़ी से भाग सकते हैं और वहाँ पे हम लोगों को एग्जाम में भी उसी तेज़ी के साथ भागना है। I hope कि इस वीडियो में मैं जो इन्फॉर्मेशन आप लोगों के साथ शेयर करने वाला था कि कैसे आपको Test Paper को सॉल्व करना है और Test Paper को सॉल्व करना क्यों जरूरी है, वो आपको एक्चुअल में समझ में आया हो। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक जरूर करें, साथ ही साथ अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर जरूर करें ताकि उनको भी हेल्प मिल पाए। अब मे बी मोस्ट प्रॉब्ली हम लोग मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन वाले सीरीज को स्टार्ट करेंगे, जहां पे हम लोग सिलेबस को एनालाइज करेंगे कि कौन से सब्जेक्ट में किस चैप्टर से कितने मार्क्स का क्वेश्चन पूछा जाएगा और अगर पांच मार्क्स का क्वेश्चन पूछा जा रहा है तो उस चैप्टर से कितने मार्क्स का एमसीक्यू होगा, कितने मार्क्स का फिल इन the blanks होगा। यानी हम लोग पूरे सिलेबस को अच्छे से और एग्जाम के पैटर्न को अच्छे से समझेंगे। बहुत जल्द ही उसका सीरीज स्टार्ट होगा, बैक टू बैक सारा चैप्टर सारा सब्जेक्ट्स का वीडियो आएगा कि उसका एग्जैक्टली पैटर्न क्या है। ओके, चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर ले ताकि उन सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। इसी के साथ आपके Saqlain Bhaiya हम मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अपना ढेर सारा ख्याल रखें और अच्छे से पढ़ाई करते रहें। Thank you.